समूह की महलाएं क्या आपको पता है? समूह में कौन सा पैसा आपका है? और कौन सा पैसा सरकार का है? आज मैं ग्रामीड विलाकों में कुछ घूमने गई थी वहाँ पेसेज्जे बहुती बना था किसी को कुछी पता नहीं है कि कौन सा पैसा हमारा है और कौन सा पैसा सरकार का है? कहीं कहीं पे कुछ फ्रॉड भी हो रहे है समू सकी कहीं बहुत गंदा काम कर रही है कि जो है चक्रिनिधी भी वापसी करा रही है बचत भी वापसी करा रही है और सारे पैसे को बोल रही है सरकार का पैसा है जमा करना है तो थोड़ा सा आप लोग बहन लोग ध्यान देजी अपने समू में कौन सा पैसा है ये आप जानिए कि कौन सा पैसा आपका है और कौन सा सरकार है आप लोग बैठेक में जो साथ ताहिक बचत करती हैं 10 रुपया हो या 20 रुपया हो या 25 रुप जब आर्याफ आता है 15,000 वो भी पैसा आपका है वो चक्री निधी है जो की सरकार आपको दिया है पैसा घुमाने के लिए उसको लेन दिन करने के लिए अपने समू को मजबूत करने के लिए और पैसा लेन दिन करेंगी ब्याज बढ़ेगा वो भी पैसा आपका है पंद्रा हजार तो है ही लेकिन पंद्रा हजार से जो ब्याज आते हैं वो भी आपका है और जो आप लोग 20 रुप्या बच्छत करके साथ पाइक जमा करती है उसका ब्याज जो आता है वो भी आपका है और उसके बाद आता है CIF का पैसा जब CIF का पैसा सरगार की तरब से आपके पास पहुचता है तो आप उसको एक लाग दर जार पांच बहनों में डिवाइड कर लिजिए देन लेन फिर उसको किजिए अगर आप यहां ग्राम संग्ठन बना है तो उसमें एक परशन ब्याज दर से जमा किजिए अगर नहीं बन नहीं देंगी तो अधिकारी आएंगे थापको पैसा वसूलेंगे तो इस बात पे ध्यान दे कि आपका पैसा क्या है बचत है और जो ब्याज है वह भी आपका है जक रिनीरिदर वह भी आपका है यह सब पैसे आपको किसी को देने की जरूरत नहीं है ये अपने समू में ही पैसा रख कर आप लोग देन लिन करें और समू को मजबूत बनाए और पैसा बढ़ाए ये धीरे धीरे पैसा बढ़कर काफी पैसा हो जाता है कि आपको कहीं से पैसा लेने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी एक लाग दर जार है जो नियोजन बना के दे उसी इसाब से आप नियोजन में ग्राम संकठर में पैसा जमा करें धीरे धीरे पैसा जमा करना है ना कि एक अठा पैसा जमा करना है ये एक लाग दर जार पच्पन की तो में जमा करना होता है 2000 मुल्धन और 1100 ब्याज पहले किस्तमे में फिर हर बार जो है 2000 का ब्याज कम कम करके आप बराबर उसको महिने दर महिने ग्राम संकटर में जमा करें और बाकी पैसा जो महिलाएं वापस करती है उसको फिल लेंदिन कीजिए आप लोग आपसी में लेंदिन करते रिए और लिखे हो उनसे ही किताब लिखवाना स्टार्ट कर देजिए और सब बहने करती हैं समु तो बनाया जा रहा है किताब दे लेकिन अबको लिखना पढ़ना नहीं समझ में आ रहा है तो प्लीज प्लीज मेरे प्लेणा टीवी चैनल को सब्सक्राइब केजिए और उसमें पास्बुक भी वीडियो डाल रखे हैं आप उस वीडियो को देखकर जो है अच्छे से पुस्तक लिखना सीख सकती हैं और लिखिए और अच्छे से बनाईए संबु का किताब अगर एक बार लिख कंगा खराब हो जाता है तो उसको बनाने में आगे बहुत धिक्कते आती हैं फिर उसके बाद आपका बैंक से जो सीसिया सरकार करा रहा है तो बैंक वाला सीसिया नहीं करता है क्यूंकि आपका रेश्टेर maintenance नहीं रहता है आप सही से लिखेंगी लिखेंगी नहीं तो कहां से बैंक वाला आपका CCL करेगा एक बार आपका जहां दीदी CCL हो गया तो आप CIEF का पैसा वापस कर देंगी दीरे दीरे करके तो उसको साल भर के अंदर जमा करना रहता है अगर उसको साल भर अंदर जमा कर देंगी तो आपको दुबारा एक लाख मिलेगा एक लाख जमा करेंगी तो दो लाख मिलेगा दो लाख जमा करेंगी तो तीन लाख मिलेगा अगर तीन लाख से चेक बुग निगलवा लें जितना भी आपका पैसा वापसी हो जमा हो उसको लेके बैंक में अपने खाते में जमा कर दें और किसी दीदी को गर पैसा देना है तो चेक काट के दीजिए ऐसे बैंक वाले को लगेगा कि आप लोग लेंदिन कर रही हैं आप हास्ते लेंदिन आपब किसी को और फषनें दें सारे पैसा मिटइंग किजिए सारे पैसा गोलूल damaging कितना पैसा हुआ है सारा पैसा ले जागे बैंक में चैमा कर दीजिए और चेक बोग निक्रवा ले जिए जब किसी दीदी को पैसा चाहिए तो अध्यार सची कोँशाद लेके साइन करव अगर आपको लेखा जोखा मि दिक्कत होगा आजकल बहुत सी महिला हैं कि पैसा लेके पड़ जुख होगा है कि हमें पैसा नहीं दिया गया है तो आपको दिक्कत आएगा ईकर चेक दिये रहेंगे तो तो आपको कोई दिकत नहीं आ रहे हैं, आज के वीडियो में इतना ही धन्यवाद, अगर आपको हमारा वीडियो पशंद आया हो, तो सब्सक्राइब लाइक जरू किजिए, और अगर आपके आसपास कहीं समूब बन रहा है, तो क्रिप्या करके वीडियो दिखाएं, और शेय भी करें, नमस्कार